Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए साइंस 1 सब्जेक्ट का एक और न्यू चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 4, heat effect of electric current. यानी कि इस तरीके से हम लोग का ये जो चैप्टर है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसमें हम लोग इलेक्ट्रिक जो करंट होता है ना, इलेक्ट्रिक करंट का क्या-क्या तरीके का इफेक्ट क्रिएट होता है, उसमें हीटिंग इफेक्ट भी आ जाता है, इसमें मैग्नेटिज्म भी आ जाता है, magnetic effect of electric current भी हो गया। तो ये सभी चीज इस चैप्टर में है जो कि बहुत ज्यादा मजेदार है और आपको बहुत ही ज्यादा अच्छा लगेगा पढ़ने में। तो आज हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं इस चैप्टर की, जो, जो कि आप देख सकते हो लेक्चर नंबर 1 आज हम आपको कराने वाले हैं। और इस लेक्चर में कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो है रिलेटेड टू इलेक्ट्रिक करंट, वो सब चीज आज हम लोग को बताएंगे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना। और साथ ही में आप हमारे प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हो, उसमें बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी हमने बना के रखे हुए हैं आप सभी के लिए। पूरा का पूरा चैप्टर्स एंड सिलेबस कंप्लीटेड है ऑलरेडी, तो आप प्लीज चेकआउट अच्छे से करते रहना, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं Effects of Electric Current, तो आप जानते हैं दोस्तों कि हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट होता है, जो बिजली होता है ना, इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं, जो करंट होता है, करंट का हम इस्तेमाल, अगर मैं बात करूं करंट का जो इस्तेमाल है हम लोग बहुत ही अलग-अलग तरीके से करते हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे तो हम करंट का इस्तेमाल हीटिंग के तौर पे भी करते हैं, यानी कि हम करंट से गर्मी जो है, हीट जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हो कि एग्जाम्पल के तौर पे बात करूं, आपका हीटर होता है, ठीक है ना। हीटर क्या होता है, पहले के जमाने में, आज भी शायद यूज होता है, I don't know बहुत ज्यादा यूज होता है कि नहीं, लेकिन एक जमाना था जिसमें लोग जो है खाना वगैरह या फिर रोटियां वगैरह जो बनाते थे ना, वो हीटर के ऊपर बनाते थे, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक हीटर जिसको बोलते हैं। तो बिजली का बटन बस चालू करो, वायर कनेक्टेड रहता है, बटन चालू करो और वो ऐसा तवे जैसा रहता था हीटर, वो गर्म हो जाता था, उस पर आप रोटियां सेक के रोटियां बना सकते हो, ठीक है ना। यानी कि आप बिजली का इस्तेमाल कर रहे, इलेक्ट्रिक करंट का इस्तेमाल करके क्या कर रहे हो, हीटिंग इफेक्ट को क्रिएट कर रहे हो। उसका एग्जाम्पल है हीटर। और भी इसका एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, हीटर के अलावा इलेक्ट्रिक आयरन होता है, जो प्रेस करते हैं ना हम लोग कपड़े को, कपड़े को स्त्री करते हैं, प्रेस करते हैं, दैट इज द आयरन. तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको देखने मिलेंगे। फिर उसके अलावा करंट का और ज्यादा इस्तेमाल क्या होता है, आप एक चीज जानते हो कि हीटिंग के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन करंट का इस्तेमाल ना कूलिंग पर्पस के लिए भी होता है, ठीक है ना। आप बोलोगे कि सर ये तो पहली बार सुना, cooling effect of electric current. यार ऐसा कोई टर्म तो नहीं है, heating effect of electric current है, लेकिन ऐसा cooling effect of electric current नहीं है। लेकिन इसका एक फंडा है, अगर आप ध्यान से सोचोगे तो इसका एक फंडा है। क्या फंडा है कि आप बिजली का इस्तेमाल करके ठंडक प्रोड्यूस कर सकते हो, कूलनेस प्रोड्यूस कर सकते हो। बेस्ट एग्जांपल मेरे ऊपर लगा हुआ है जस्ट, ठीक है ना, अभी मैं वीडियो बना रहा हूं आपको दिखेगा नहीं, लेकिन जस्ट मेरे ऊपर एयर कंडीशन लगा हुआ है, तो वो क्या कर रहा है, कूल कर रहा है। क्या कूल कर रहा है, ऑब्वियसली दैट इज सराउंडिंग जो है हमारा उसको कूल कर रहा है। क्यों? क्योंकि जब वो चलता है उसमें एक गैस क्रिएट होती है, that is chlorofluorocarbon, you all know that, ठीक है ना। वो गैस जब निकलती है, रिलीज करती है, तो वो क्या होता है, टेम्परेचर को वो अडाप्ट करता है एंड टेम्परेचर को धीरे धीरे स्लो डाउन करता है। सेम होता है हमारे रेफ्रिजरेटर फ्रिज के अंदर, बटन चालू किया, बिजली है, बिजली से लेकिन क्या प्रोड्यूस हो रहा है, ठंडक प्रोड्यूस हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो कूलिंग इफेक्ट है। बहुत सारे एग्जाम्पल है, फ्रिज हो गया, ठीक है ना, फ्रिज हो गया, एयर कंडीशन हो गया, रेफ्रिजरेटर, जो भी है बोलना है बोल सकते हो, ठीक है। लेकिन इसके अलावा जो जाना माना एक और करंट का यूज है या फिर करंट का इफेक्ट है जो सबसे ज्यादा यूज होता है, उसको हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक इफेक्ट, ठीक है। क्या बोलते हैं उसको? मैग्नेटिक इफेक्ट। और इसको एक और बहुत ही कॉमन नाम से जाना जाता है दोस्तों, आप सभी जानते होंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिज्म। ये तो आपने सुना भी होगा मैग्नेटिज्म क्या होता है। तो मैग्नेटिज्म इज नथिंग बट कि जब हम लोग कोई बिजली का इस्तेमाल करते हैं अराउंड द मैग्नेट्स, ठीक है ना, हम लोग जब बिजली का इस्तेमाल करते हैं अराउंड द मैग्नेट्स, तो वहां पे क्या होता है, एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी प्रोड्यूस हो जाती है मैग्नेट्स, ठीक है ना। उसका best example electric generator, electric motors, ये सब का कंसेप्ट है। और ये चैप्टर में हम लोग को यही सब चीजें तो पढ़ना है। शुरुआत में बताऊंगा इलेक्ट्रिक कंसेप्ट, इलेक्ट्रिक करंट का जो बेसिक पावर का और क्या रिलेशन होता है, क्या एक फॉर्मूला बनता है, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा, उसका क्या क्या यूजेस है वो हम लोग जानेंगे। थोड़ा सा बात करेंगे हीटिंग इफेक्ट के बारे में ये लेक्चर में। तो छोटा सा लेक्चर है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लूंगा, टेंशन नहीं लेना आपको, धीरे धीरे करके जाना है क्योंकि सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट है हमारा, आप चेकआउट कर सकते हो जाके। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको मिल रही है कंटिन्यूसली, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं और पहला हेडिंग डालते हैं जिसका नाम है दोस्तों energy transfer in electric circuit, ठीक है। इलेक्ट्रिक सर्किट में कैसे एनर्जी जो है वो ट्रांसफर होगा, ठीक है। ओके, तो energy transfer in electrical circuit, अगर इसकी बात मैं करूं, इलेक्ट्रिकल सर्किट की अगर हम बात करें तो इसमें होगा क्या? अगर हम बात करें, बहुत सिंपल सा फंडा है कि इलेक्ट्रिकल जो सर्किट होता है ना, इलेक्ट्रिकल सर्किट, उसमें कैसे एनर्जी जो है वो ट्रांसफर होती है, कैसे एनर्जी को धीरे धीरे ट्रांसफर किया जाता है, ये सभी चीज हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। तो उसके लिए अगर हम बात करें, आप सभी जानते हैं कि कहीं ना कहीं बिजली इज नथिंग बट पावर, आपको पता है ना, power that is current is nothing but power. तो अगर हम पावर का जो इलेक्ट्रिकल पावर जिसको हम लोग बोलते हैं, और ये आपने शायद नाइन्थ में कंसेप्ट पढ़ा होगा इलेक्ट्रिक पावर का, तो अगर हम सिंपल तौर पे उसकी बात करें, power is nothing but electrical power, ठीक है ना, ये तो सभी आप जानते होंगे इलेक्ट्रिकल पावर। तो P is nothing but electrical power, और इसको अगर हम डिफाइन करें तो इलेक्ट्रिकल पावर मतलब क्या होता है, एनर्जी अपॉन टाइम, यानी कि कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो लग रहा है और कितना टाइम लग रहा है, उसके हिसाब से जो रेशियो आएगा it is nothing but the पावर। तो हमने एक चीज पढ़ा था बचपन में भी, बचपन मतलब यार एट नाइन टेंथ में आपने अगर ध्यान दिया होगा तो आपको एक चीज जरूर से याद होगा कि हमने एक डिफाइन किया था एक तरीके से कि power is nothing but the work done per unit time, ठीक है ना। हमने एक चीज डिफाइन किया था, अगर, अगर आपको याद होगा, ये फॉर्मूला थोड़ी देर के लिए आप भूल जाओ और एट तो नाइन के फ्लैशबैक में चले जाओ जो हमने थोड़ा सा लाइक डिस्कस किया है, और आप जाके देख सकते हो हमारे नाइन के वीडियोस भी अवेलेबल है प्लेलिस्ट के अंदर। तो आपको अगर याद होगा कि हमने एक डिफाइन डेफिनेशन बोला था पावर के रिलेटेड, क्या होता है power? Power is nothing but the work done per unit time. तो आप देखोगे तो आप बोलोगे कि सर आप बोल रहे हो कि work done per unit time, पर आपने लिखा है एनर्जी पर यूनिट टाइम। तो work done is nothing but what? Energy. हमको पता है कि जितना भी वर्क डन होता है वो क्या होता है, एनर्जी के बराबर ही होता है। तो work done per unit time लिख लो या फिर एनर्जी पर यूनिट टाइम लिख लो, बात तो एक ही है, यानी कि electrical power is nothing but energy upon time. ये आपको समझ में आ गया कि पावर मतलब क्या हो गया, एनर्जी अपॉन टाइम। अब एनर्जी जो होता है, एनर्जी जो होता है वो क्या होता है, it is nothing but the potential difference between the two object, two body. तो समझ लो कोई दो बॉडी है ए और बी का, तो उसका बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, वी ए बी होगा। समझ में आ रहा है? अभी मैं बात करूं एनर्जी की, तो what do you mean by energy? Energy is nothing but the potential difference. और पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, वी से डिनोट करते हैं। तो समझ लो कोई दो ऑब्जेक्ट है ए से लेके बी तक का पोटेंशियल डिफरेंस, तो मैं इसको लिखूंगा ए बी, ठीक है। तो energy is nothing but the potential difference between two object, लेकिन साथ में उसका चार्ज भी उसके साथ में आ जाता है, दैट इज क्यू कूलम, ठीक है ना, क्यू फॉर चार्ज, उसका यूनिट होता है कूलम। तो यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस मल्टीप्लाई बाय हम लोग क्या बोल सकते हैं, चार्ज, और नीचे क्या आ जाएगा, टाइम। टाइम के लिए हम लोग यूज करते हैं स्मॉल लेटर टी। इतना समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल सा डेरिवेशन है, छोटा सा डेरिवेशन, एक फॉर्मूला अराइज होगा इस चीज से तो आपको समझ में आ जाएगा। तो मैंने क्या बोला, electrical power is nothing but the work done per unit time, यानी कि एनर्जी पर यूनिट टाइम, ठीक है ना। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, electrical power P is equal to electrical power is equal to work done per unit time, और इसका सेम मतलब हुआ एनर्जी अपॉन टाइम, यानी कि वी ए बी यानी voltage potential difference across A B multiply by charge upon time. अब आपको एक चीज पता होगा, अगर आपको ध्यान में होगा एक चीज, तो हमने बचपन में, बचपन में यानी एट या नाइन्थ में एक और कंसेप्ट पढ़ा था। क्या कंसेप्ट पढ़ा था कि जो करंट होता है is nothing but charge per unit time. जो करंट होता है, कोई भी इलेक्ट्रिक करंट, जो चैप्टर का नाम भी है इलेक्ट्रिक करंट, तो कोई भी करंट जो होता है वो होता है चार्ज पर यूनिट टाइम। तो Q अपॉन T जो है ये क्या है, I है। तो ये जो Q है और नीचे T है, तो ये Q अपॉन T के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, I लिख सकता हूं। तो ये VAB वैसे का वैसे ही रहेगा, और ये जो Q अपॉन T है इसके जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, करंट लिख सकता हूं, यानी I लिख सकता हूं। समझ में आ रहा है ये चीज? इतना क्यों लिखा, क्योंकि Q अपॉन T क्या होता है, I होता है, करंट होता है। इतना आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि voltage across AB multiply by current is nothing but the electrical power. इतना समझ में आ गया, इलेक्ट्रिकल पावर बहुत ईजी है, यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब एक और चीज मैं बात करूं कि अगर हम हीटिंग इफेक्ट की बात करें या फिर हीट लेता हूं मैं, समझ लो H फॉर हीट, ठीक है, हीट is equal to H। तो अगर मैं हीट एनर्जी की बात करूं तो हीट एनर्जी क्या होता है, it is nothing but the power multiply by time, यानी कि कितना ज्यादा पावर कंज्यूम हो रहा है कितने टाइम के हिसाब से, वो क्या बताता है, आपका हीटिंग इफेक्ट बताता है। हीटिंग इफेक्ट बता देगा, यानी कि H is equal to P multiply by T, मैं लिख सकता हूं यहां पे।
H is equal to P multiply by T, मैं ऐसा लिख सकता हूं। अब आप एक चीज देखो, अब इसको ना इक्वेशन नंबर वन में नाम दे देता हूं, ठीक है ना, नाम देना इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंफ्यूजन ना हो। तो H is equal to P multiply by T है। अब P का जो वैल्यू है वो मुझे पता है क्या है, V A B multiply by I, यानी ये P की जगह पे मैं लिख सकता हूं V A B multiply by I, यानी कि मैं P के जगह पे लिख देता हूं V A B multiply by I, ठीक है। और ये T यहां पे पहले से ही है, यानी मल्टीप्लाई बाय T। और ये चीज कहां से आया, फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन। कहां से आ रहा है ये चीज, इक्वेशन नंबर वन से आ रहा है, तो ये हमने लिख लिया। देखो ध्यान से सुनो तभी मजा आएगा लास्ट में, तभी मजा आएगा, ध्यान से सुनो। तो VAB यानी voltage across AB multiply by current multiply by time. अब किसका वैल्यू हो गया, ये H का वैल्यू हो गया, यानी हीटिंग इफेक्ट ऑफ पावर या फिर heating effect of electric current का ये चीज क्या हो गया, वैल्यू हो गया। लेकिन हमने एक चीज बचपन में पढ़ा था, फिर से मैं बार बार बचपन बोल रहा हूं एक्चुअली, लेकिन बचपन नाम का कोई चीज नहीं है। बचपन यानी कि जस्ट आपने इसके पहले के जो स्टैंडर्ड एट नाइन जो पढ़े हैं उसमें आपने according to the Ohm's law, Ohm's law आपने पढ़ा होगा, ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ का डेफिनेशन था V is equal to I into R, यानी voltage equal to current multiply by resistance. यानी कि अगर मुझे ये करंट के जगह पे कुछ वैल्यू निकालना होगा तो मैं कैसे लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, V is equal to I R है, तो I का वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, V अपॉन आर हो जाएगा। V is equal to I R है तो सिर्फ मुझे I का वैल्यू चाहिए, करंट का वैल्यू चाहिए, तो R इधर चले जाएगा तो V अपॉन आर हो गया, और V क्या रहेगा, AB रहेगा। V क्या रहेगा मेरा, AB रहेगा ना, वोल्टेज अक्रॉस AB, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इसका मैं नाम दे देता हूं सेकंड, नहीं इसको सेकंड देता हूं, और इसको मैं नाम दे देता हूं थर्ड, इसको मैं नाम दे देता हूं थर्ड। अब मैं लिखता हूं ये वाला कंसेप्ट वापस से, H is equal to क्या था, H is equal to V A B multiply by I multiply by T था हमारे पास। लेकिन ये जो I है, ये I के जगह पे मैं V A B upon R लिख सकता हूं। I का वैल्यू क्या है हमारे पास, V A B upon R है, तो ये I के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं अभी, V A B upon R, यानी V A B upon R लिख सकता हूं। और इसके पास पहले से ही था ना मल्टीप्लाई में T, तो ये T इधर लिख सकता हूं। और ये चीज कहां से आया, ये आया फ्रॉम टू एंड थ्री। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं, ये कहां से आया, फ्रॉम टू एंड थ्री। अब यहां पे आप देखोगे तो V A B V A B क्या हो गया, दो वी हो गया, ए बी हो गया, तो ये हो जाएगा वी ए बी का स्क्वायर, यानी कि H is equal to voltage across A B का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय T और नीचे आ जाएगा R। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं कि ये क्या हो गया यहां पे, that is V square multiply by T upon R। ये क्या बन गया, एक फॉर्मूला बन गया मेरा, ठीक है। ये मेरा फॉर्मूला हो गया कि अगर आपको बाई चांस फ्यूचर में कोई पूछता है कि calculate the heating effect of electric current और आपको वोल्टेज दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, रेजिस्टेंस दिया हुआ है, तो इस फॉर्मूले के हिसाब से आप लिख सकते हो। तो ये फॉर्मूला आप नोट डाउन कर सकते हो एच के हिसाब से। लेकिन अभी एक और फॉर्मूला मैं बनाऊंगा, और एक और फॉर्मूला कैसे बनेगा, अगर आप ध्यान दो इधर पे, तो जैसे मैंने बोला कि V is equal to I R है, लेकिन ये जो वी ए बी है इसको मैं वापस से लिखता हूं एच का फॉर्मूला बना के कि एच इज इक्वल टू क्या है हमारे पास, V A B multiply by I multiply by T है ना। यहां से लाया मैंने, सेकंड वाले से लाया, सेम चीज, H is equal to heat is equal to V A B I T है। लेकिन वी का वैल्यू क्या है, आई आर है, यानी कि वी के जगह पे, ये वी के जगह पे मैं आई और आर लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। तो कैसे लिखूंगा, एच इज इक्वल टू, ये इसके जगह पे मैं क्या लिखूंगा, आई मल्टीप्लाई बाय आर, और ये आई ओ टी पहले से ही है, और ये चीज कहां से आया, फ्रॉम 2 एंड 3, फिर से, ठीक है ना। अब ये आई और ये आई मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो एच इज इक्वल टू क्या बनेगा, आई का स्क्वायर और ये आर और ये टी। तो ये क्या बन गया दोस्तों, एक और फॉर्मूला बन गया, क्या बन गया, H is equal to I square R T. क्या बन गया, H is equal to I square, देखो अच्छे से लिखता हूं वापस से, थोड़ा मिसमैच हो गया, अच्छे से लिखता हूं, देखो V H is equal to I square R T, ठीक है, यानी कि करंट का square multiply by resistance multiply by time. Clear है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही इजीली अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो this is the formula for calculating the heating effect of electric current. समझ में आ गया, बहुत ही सिंपल है, क्लियर है। तो ये था दोस्तों हमारा पहला डेरिवेशन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। अब, अब क्या करेंगे हम लोग, अब थोड़ा सा इसको मैं रफ करता हूं। अब जाते हैं कुछ फॉर्मूला के ऊपर, फॉर्मूला तो सॉरी फॉर्मूला आपने पढ़ लिया, अब जाते हैं कुछ सिंबल्स एंड कुछ यूनिट्स के ऊपर। अब मैं इसका यूनिट भी आपको बताऊंगा, ये हमने पढ़ लिया सब, इसको आप स्क्रीनशॉट लेते जाना, अगर आपको अच्छा लग रहा होगा इसको आप लिख सकते हो तो लिख लो, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोट्स काम आ जाएगा आप लोग को। ओके चलो अब हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ यूनिट्स के बारे में। तो यूनिट्स क्या होता है, यूनिट इज नथिंग बट जिससे हम लोग मेजर करते हैं। तो आपको सबसे पहले अगर मैं बात बताऊं कि जो पावर होता है ना, पावर, ठीक है, तो पावर का एक यूनिट होता है, उसको हमेशा आपको ध्यान में रखना है कि power is nothing but joule per second, और इसको हम लोग हमेशा लिखते हैं वैट से, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि पावर का जो ऐसा यूनिट होता है वो वैट होता है, या फिर जूल पर सेकेंड भी आप इसको लिख सकते हो। क्लियर है? इसका कैसे बना फॉर्मूला बता देता हूं वो भी। पावर इज इक्वल टू क्या था, एनर्जी अपॉन टाइम था ना। एनर्जी का यूनिट क्या होता है, जूल, टाइम का यूनिट क्या होता है, सेकंड, यानी कि हो गया जूल पर सेकंड, और जूल पर सेकंड को ही वैट के नाम से जाना जाता है। याद रहेगा, बहुत ही सिंपल है। यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह में पूछा जाता है कि what is the unit of power, तो पावर का यूनिट होता है या तो जूल पर सेकंड या तो आप वैट लिख सकते हो। क्लियर है? तो कभी-कभी ज्यादा होता है तो किलो वैट भी होता है, के डब्ल्यू बोलते हैं, किलो वैट, ठीक है ना। किलो वैट मतलब बहुत ज्यादा होता है ना, 1 kilo watt is equal to 1000 watt. ये एक बेसिक कन्वर्जन है, ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। आगे जाके हायर स्टैंडर्ड में आपको काम आएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक ले लेते हैं जिसका नाम है heating effect of electric current. बहुत ही सिंपल एंड साधारण सा टॉपिक जो हमने ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि किस प्रकार होता है, ठीक है। तो heating effect of electric current हम लोग हेडिंग डालेंगे।
Okay, heating effect of electric current. Okay, अब ये heating effect of electric current की अगर हम बात करें, बहुत ही सिंपल सा फंडा है। क्या होता है इसका फंडा कि आप एक चीज जानते हो कि कभी भी अगर करंट से यानी बिजली से, इलेक्ट्रिक करंट से अगर कोई भी हम लोग अप्लायंसेस चला रहे हैं, अप्लायंस यानी कि क्या हो रहा है, कोई भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हो सकता है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंस हो रहा है, और उसके वजह से अगर उसमें से हीट प्रोड्यूस हो रहा है, अगर उसमें से उसके वजह से हीट प्रोड्यूस हो रहा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे उस डिवाइस को या फिर उस प्रिंसिपल को हम लोग क्या बोलेंगे, heating effect of electric current. There are so many examples which I had already told you. क्या बोला था मैंने कि सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है हीटर, ठीक है। फिर अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल कुकर भी होता है, आपने सुना होगा कि नहीं पता नहीं, इलेक्ट्रिकल कुकर, ठीक है। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें इलेक्ट्रिक आयरन होता है, ठीक है, इलेक्ट्रिक आयरन जिससे हम लोग स्त्री वगैरह करते हैं। फिर गीज़र होता है, आप सभी जानते हैं पानी गर्म करने के लिए गीज़र, ठीक है। These are some example of heating effect of electric current, जो कि बहुत ही साधारण सा टॉपिक है, बहुत ही uh, मतलब इसका जो फंडा होता है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है कि इलेक्ट्रिक सर्किट में आपका जब एक इलेक्ट्रिक सर्किट होता है, अब आपको सवाल भी आता होगा ना कि यार ये जो हीटिंग इफेक्ट है वो प्रोड्यूस कैसे किया जाता है, तो आपको एक चीज़ बता दूं, इसका थोड़ा कंसेप्ट, क्या कंसेप्ट होता है कि जब भी एक इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है तो उसमें डाला जाता है रजिस्टर। अब रजिस्टर क्या होता है, आपने इलेक्ट्रिक सर्किट का डायग्राम तो नाइन्थ स्टैंडर्ड में देखा होगा। तो लेट सपोज ये मेरा एक नॉर्मल सा इलेक्ट्रिक सर्किट है, ठीक है, एक नॉर्मल सा बहुत ही साधारण सा एक इलेक्ट्रिक सर्किट है ये, ठीक है ना, ये मैंने बना दिया। अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे तो ये जो पार्ट दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं रजिस्टर आर, रजिस्टर बोलते हैं ना, रेजिस्टेंस जिसको हम लोग बोलते हैं। तो रजिस्टर आर मैंने लगा दिया, ये आपका की है, ये आपका सेल है, प्लस माइनस एक की लगा दो, चाहिए तो, चाहिए तो एक की लगा दो यहाँ पे, ठीक है ना, स्विच की बोलते हैं ना इसको, की या फिर स्विच जो भी बोलते हैं। ये आपका बैटरी है, सेल है, और ये आपका एक रजिस्टर है, ठीक है ना, ये क्या है, एक रजिस्टर है। तो मुझे एक सिंपल सा लॉजिक बताओ, अब यहाँ पे ध्यान से देखना थोड़ा सा। अगर मैं एक की को क्लोज कर दूं, ये की को क्या कर दूंगा मैं यहाँ पे क्लोज कर दूंगा, कि क्या हो गया, क्लोज हो गया, यानी कि अब मेरा जो इलेक्ट्रिसिटी है वो पास होगा from the lower potential to higher potential, यानी कि आपका जो निगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल तक जो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्लो होगा, ठीक है। अब ये जब इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो होगा, यहाँ पे आप ध्यान दो कि जब भी समझ लो करंट आ रहा है, अब करंट जब आएगा यहाँ पे, तो जो करंट है, अगर एक वायर सीधा होता, एक वायर सीधा होता तो जो करंट होता वो सीधा सीधा यहां से पास होके चला गया होता, यानी कि जो भी करंट आ रहा है वो सीधा सीधा आया, पास होके चला गया, सिंपल तरीके से। समझ में आ रहा है? एक बिजली है, बिजली करंट आ रही है, ये आपका एक वायर है, ठीक है, ये करंट आ रहा है, बिजली सीधा सीधा आके इधर से जाके निकल गया। कितना टाइम लगा होगा, समझ लो एक सेकंड लगा होगा, वो निकल के चला गया फटाफट से। तो जब मुझे बताओ कि जब करंट जब इसके अंदर से चल क्या बोलते हैं उसको, घुस के चला गया, ठीक है ना, पास होकर ट्रैवल करके चला गया, तो इसके अंदर हीट प्रोड्यूस हुआ रहेगा ऑब्वियसली, क्योंकि यार करंट जहां पे भी होता है, बिजली जहां पे भी होती है वहां थोड़ा सा हीट जरूर प्रोड्यूस होता है। जैसे कि आप बल्ब हो, एक बल्ब ले लो, बल्ब को थोड़ा सा टच करके देखना, थोड़ा गर्म हो जाता है। क्यों गर्म हो जाता है? क्योंकि बिजली कंटिन्यूस वहां से जब पास होती है तो वो चीज गर्म हो जाती है। तो अगर वायर सीधा था तो उसमें से करंट फटाफट पास हो जाएगा, तो जितना गर्म होना चाहिए तो उतना गर्म होगा क्या? नहीं। लेकिन आपने यहां पे क्या लगा दिया, एक रजिस्टर लगा दिया। और रजिस्टर का मतलब क्या होता है, बहुत सारे वाइंडिंग्स ऑफ वायर, ऐसे बहुत सारे वाइंडिंग्स होते हैं वायर्स के। आपने अगर देखा होगा रजिस्टर रियल में, टीवी वगैरह कभी खोले होंगे ना तो आपको पता चला होगा, ऐसे ब्लू ग्रीन ऐसा अलग अलग कलर का रजिस्टर्स होते हैं, उसमें भी कोड होते हैं, ठीक है ना, रेड कलर का, ऑरेंज कलर का। कभी और पढ़ेंगे हम लोग आगे जाके, शायद ट्वेल्थ में ये सब टॉपिक्स आएंगे तो आपको पढ़ाएंगे, कोई टेंशन नहीं लेना है, <coughs> ठीक है। लेकिन कंसेप्ट पे ध्यान दो, हमारा जो मेन है खासियत चैनल का, हम आपको कंसेप्ट बताते हैं, डीप में घुस के बताते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो चीज हम लोग बता रहे हैं यहाँ पे कि जो समझ लो करंट यहां से आया, यहां से आया, इधर से आया और यहां तक आया जब भी, तो यहां से आने के बाद वो फ्लक्चुएट करने लगा, क्योंकि वायर इतने सारे हैं ना, जिगजैग जिगजैग वायर है, तो उसके अंदर से वो जाएगा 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 जाएगा, फिर वो यहां तक आएगा। यानी कि इसके दौरान इसने बहुत ज्यादा टाइम ले लिया, क्योंकि अगर ये वायर सीधा होता तो फटाफट से करंट घुस के चला जाता, ये साइड से ये साइड चला जाता, लेकिन ये वायर टेढ़ा मेढ़ा है, इसी की वजह से यहाँ पे जो करंट था वो ज्यादा टाइम तक रुका होगा। एंड जब करंट ज्यादा टाइम तक रुकेगा वहां पे Electric Current, तो ऑब्वियसली ये पोर्शन में हीट ज्यादा प्रोड्यूस होगा। और इसीलिए तो दोस्तों क्या लगाया जाता है, रजिस्टर लगाया जाता है। किसमें? जिसमें भी हमें हीट प्रोड्यूस करना होता है। यानी कि जितने भी डिवाइसेस जो दिख रहे हैं आपको, इसमें क्या होंगे, रजिस्टर्स लगाए जाते हैं, ताकि उस जगह पे हीट ज्यादा प्रोड्यूस हो सके, क्योंकि बिजली वहां पे रुक रुक के जाएगी। तो जब ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगा तो ऑब्वियसली हमारा क्या प्रोड्यूस होगा, heating effect of electric current जो है वो प्रोड्यूस होगा, ठीक है ना। तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, heating effect of electric current बोलते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। एग्जांपल्स के तौर पे बहुत सारे हैं, जैसे इलेक्ट्रिक कुकर हो गया, इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, बल्ब तो मैं भूल ही गया था, ठीक है, इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, वाटर बॉयलर्स हो गए, ठीक है। तो ये सभी चीज बहुत ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है ना, आपको हमेशा के तौर पे याद रखना है, ठीक है। तो जैसे हीट, हीटर जो होता है या फिर हीटर कुकर की अगर मैं बात करूं, इसमें ना रजिस्टर के तौर पे ना एक मटेरियल यूज किया जाता है जिसको बोलते हैं नाइक्रोम। तो मैं आपको ये भी बता देता हूं, ठीक है ना, जो हीटर या फिर कुकर होता है ना, इसमें ना नाइक्रोम का वायर जो है, नाइक्रोम, नाइक्रोम का जो वायर है एज ए रजिस्टर इस्तेमाल किया जाता है। ये चीज ध्यान में रखना, ये फिल इन the blanks MCQs में ज्यादातर पूछता है कि मुझे बताओ कि हीटर में या फिर इलेक्ट्रिक कुकर में कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है रजिस्टर के तौर पे, तो किसका यूज किया जाता है, नाइक्रोम का यूज किया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। वैसे इलेक्ट्रिकल बल्ब आपको जानते ही होंगे, ठीक है ना। डायग्राम अगर मैं बनाने की कोशिश करूं इलेक्ट्रिक बल्ब का, तो आपने देखा होगा एक इलेक्ट्रिक बल्ब के अंदर ना इस प्रकार का ना फिलामेंट होता है, पतला सा एक वायर होता है, ठीक है ना, वो हमेशा जल जाता है। आपने पुराने जमाने वाला बल्ब अगर देखा होगा, पीला पीला जो लाइट आता था ना, हेलोजन बल्ब बोलते थे शायद, ऐसा ऐसा कुछ नाम होता था, लेकिन एक्चुअल में वो हेलोजन नहीं होता था, समथिंग एल्स होता था। तो इसके अंदर जो छोटा सा पतला सा वायर होता होता ना, ये किसका बनता है, टंगस्टन का बनता है, याद में रखना।
किसका बनता है दोस्तों? टंगस्टन का। तो टंगस्टन भी एक क्या है, रजिस्टर मटेरियल है जो कि इस्तेमाल किया जाता था ताकि हीट जो है प्रोड्यूस किया जा सके। मतलब एक्चुअली बल्ब हीट प्रोड्यूस करने के लिए नहीं होता था, वो तो रोशनी के लिए होता था, लेकिन वो बल्ब बहुत हीट होता था, यानी उसके ऊपर आप अंडा फोड़ के डाल दो ऑमलेट बन जाएगा उसका। मतलब जोक मार रहा हूँ लेकिन सच में मत डालना, ठीक है ना। तो ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्लियर है। और लगभग उसका टेम्परेचर कितना जाता है, 3400 डिग्री सेल्सियस तक इसका जो टेम्परेचर है वो जाता है, ठीक है। 3400 डिग्री सेल्सियस तक उसका जो टेम्परेचर है वो जा सकता है। उसके अंदर का जो वायर है ना, टंगस्टन का, टंगस्टन का जो वायर है ना, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है, इसकी मैं बात कर रहा हूँ। टंगस्टन का वायर 3400 डिग्री सेल्सियस तक जाता है, उसके बाद वो मेल्ट हो जाता है, क्लियर है। तो ये चीज उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यही था दोस्तों कुछ heating effect of electric current के बारे में टॉपिक जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, और उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बड़ी आसानी से बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। तो आज का लेक्चर बस यहीं पर स्टॉप करूंगा मैं, क्योंकि बहुत सारी चीजें आज डिस्कस अ, मैंने कर दी है, क्योंकि पहला ही लेक्चर है, थोड़ा आराम आराम से जाएंगे, कोई घाई नहीं है हमें। बहुत सारा चीज़ें हमने ऑलरेडी बना के रखा हुआ आपके लिए, तो आप प्लीज़ प्लेलिस्ट को चेकआउट करते रहो, बहुत सारी चीज़ अवेलेबल है। और साथ ही में ये चैप्टर्स भी धीरे धीरे करके हम लोग खत्म कर देंगे, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। पहला लेक्चर था, बहुत सारी चीज़ें कंसेप्चुअल नॉलेज वाले और इंपॉर्टेंट चीज़ भी हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज़ हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स जितने भी होंगे यार, सबको शेयर कर दो फटाफट से। एंड फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.